हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत आपका दोस्तों चरवा का भाई डीजे भाई यूट्यूब चैनल पर और गाईस आज हम आपको अपना पूरा सेटप दिखाएंगे यदि आपके पास 90,000 रुपए का बजेट है तो आप अपने घर में क्या-क्या जो है लगवाएंगे सोल सिस्टम पर क्या-क्या लगेगा और क्या-क्या चलेगा लोड तो अभी देखिए फटा का सब चीजे में आपको एक-एक करके बताता जा रहा हूं आप अपने इसाब से जोड़ते जाईएगा तो सबसे पहले ये देखिए दोस्तों 530-30 वाट के पैनल दो है जो की पड़ और चारो पैनल वारी कमपनी के हैं तो ये पैनल भी हो गया है 12,–22 रूपई यहां पर चार पैनल का टोटल क्या हो गया है 43,000 रूपई जो की यहां पर वाट की बात करें तो एकाईस साथ वाट टोटल बन रहा है तो इसकी प्राइस मैं आपको बता रहा हूं यह पांच साल की गरांटी के साथ है दोस्तों और इसकी पराइस हमें पड़ी है इन दोनों बैटरी की 14 दुनी 28,000 रुपए तो यहां पर मैं टोटल इसको भी आपको जोड़ के बता रहा हूं तो कुल मिलाकर आप 90,000 रुपए पहुंच रहे हैं यहां पे तार का नहीं जुला ह मान लीजे तार जो आपकी लगेगी 6 mm की लगेगी माइक्रो टेक डीसी वायर मिलती है 65 रुपए मीटर तो लगबग आपका तार का खर्चा एक हजार से डेड़ हजार आ जाएगा बचे हुए थे और नीचे के हमने खरीदे हैं जिसको खर्चा आया 2000 रुपए बनवाने मे तो 4-5,000 रुपए टोटल खर्चा उसका आएगा को में लोड बता देता हूं तो क्या चल जाएगा दोस्तों सबसे पहले दूसरी जगह पर हम आ चुके हैं और यहां पर भी देखिए एक सीलिंग फायन है तो यह भी आभी चलता है दोस्तों और उसके बाद यह एक देखि है गड़बड हो गया था हमारी वज़ा से कुछ पानी चला गया था बारिज के समय पे हमने ध्यान नहीं दिया था और इसके बाद हम एक चीज और दिखाएंगे आपको जो हैवी लोड चलता है यह देखिए दोस्तों यह एक 18 वाट का जो है इंडक्सन चूला इसी है जो मैंने पैसा लगा आज हमारा काम कर रहा है तो आपके पास और भी दो चार पंखे होंगे तो चल जाएगा कोई दिक्कत नहीं है इतनी सारी चीजें हम अपने घर पर चलाते हैं और नब्य जार रुपया खर्चा किया है हमने दोस्तों आप भी खर्चा करके इतने में इतना सारा घर का लोड चला सकते हैं और चारा काटने की मसीन भी वान एच्पी दो एच्पी के चला सकते हैं इससे कोई दिक्कत नहीं होने वाली तो दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं फिर मिलेगे एक नए वीडियो के साथ तक तक के लिए आप लोग देखने के लिए है